नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
मंत्री आलमगीर से बातचीत के बाद छात्र नहीं करेंगे सीएम आवास का घेराव, कार्यक्रम स्थगित। नियोजन नीति को लेकर विभिन्न छात्र संगठनों का सोमवार को होने वाला विधानसभा और सीएम आवास घेराव स्थगित कर दिया गया है। छात्र संगठनों के साथ मंत्री आलमगीर आलम के आवास पर हुई वार्ता के बाद छात्रों ने आंदोलन स्थगित करने का निर्णय लिया है। बता दें, रविवार शाम मंत्री आलमगीर आलम के आवास पहुंचे छात्रों के प्रतिनिधिमंडल ने मंत्री को नियोजन नीति को लेकर बनी उहापोह की स्थिति से अवगत कराया। साथ ही मंत्री के द्वारा दिए गए आश्वासन के बाद सोमवार यानी 20 मार्च को होने वाले आंदोलन को स्थगित करने का निर्णय लिया है। मंत्री आलमगीर आलम ने छात्रों के शिष्टमंडल को आश्वासन दिया है कि उनकी बातों को वह मुख्यमंत्री के समक्ष ले जाएंगे और जल्द ही राज्य सरकार छात्रों की समस्या का समाधान करेगी। उन्होंने कहा है कि हाई कोर्ट से नियोजन नीति 2021 रद्द हो गई है। इसके बाद नियुक्ति प्रक्रिया ठप हो गई है, जिसके कारण राज्य सरकार को नियोजन नीति में संशोधन कर नियुक्ति प्रक्रिया फिर से शुरू करनी पड़ी है। राज्य सरकार के द्वारा कोशिशें की जा रही है कि जेएसएससी के माध्यम से विज्ञापन निकालकर नियुक्ति प्रक्रिया शुरू की जाए। इस मौके पर मंत्री से मिलने पहुंचे छात्र नेता देवेंद्र नाथ महतो, सफ़ी इमाम और मनोज यादव ने कहा है कि सरकार के आश्वासन के बाद फिलहाल सोमवार को होने वाले घेराव को स्थगित किया जाता है। Jharkhand में अभी मौसम इसी तरह रहेगा, बारिश से राहत नहीं मिलेगी। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि 20, 21, 22 और 25 मार्च को गर्जन के साथ हल्की बारिश की संभावना है। 23 व 24 मार्च को आसमान मुख्यतः साफ रहने और आसमान शुष्क रह सकता है। बारिश, वज्रपात व तेज हवा को लेकर येलो अलर्ट भी जारी किया गया है। इधर हजारीबाग के बड़का गांव में तीन दिनों से छिटपुट बारिश हो रही है। वहीं गढ़वा में वज्रपात से एक महिला की मौत भी हो गई है। Jharkhand में कोरोना केस की संख्या 10। Jharkhand में कोरोना संक्रमितों की संख्या फिर से बढ़ने लगी है। 18 मार्च को प्रदेश में पाँच नए कोरोना संक्रमित मिले हैं। इससे राज्य में एक्टिव केस की कुल संख्या 10 हो गई है। बता दें, Jharkhand में पिछले तीन दिनों से फिर एक बार कोरोना संक्रमित मरीज मिलने लगे हैं। शनिवार 18 मार्च को देवघर में एक, Ranchi में दो और पश्चिमी सिंहभूम में दो नए कोरोना संक्रमित मरीजों की पुष्टि हुई। इसके बाद एक्टिव केस की संख्या बढ़कर 10 हो गई है। अभी देवघर में दो, पूर्वी सिंहभूम में एक, लातेहार में एक, Ranchi में चार और पश्चिमी सिंहभूम में दो एक्टिव केस कोरोना संक्रमण के हैं। बता दें, Jharkhand में मार्च 2020 से लेकर अब तक दो करोड़ तीस लाख छिहत्तर हज़ार चार सौ बाईस सैंपल कोरोना जांच के लिए लिया गया, जिसमें दो करोड़ तीस लाख बहत्तर हज़ार पाँच सौ बारह सैंपल की जांच की गई।
Jharkhand के सभी जिलों में ईडब्ल्यूएस को 10 प्रतिशत आरक्षण लागू। Jharkhand के सभी जिलों में जिला स्तरीय पदों पर आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए 10 प्रतिशत आरक्षण तत्काल प्रभाव से लागू कर दिया गया है। राज्य सरकार के कार्मिक विभाग के द्वारा अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग के लिए जिलावार आरक्षण की सूची जारी कर दी गई है। जिलावार सभी पदों में ईडब्ल्यूएस को मिलाकर साठ प्रतिशत आरक्षण लागू हो गया है। राज्य सरकार का कार्मिक प्रशासनिक सुधार एवं राजभाषा विभाग ने रविवार को इससे संबंधित अधिसूचना जारी कर दिया है। बता दें, पलामू जिला में एसटी को आठ प्रतिशत और एससी को सत्ताईस प्रतिशत, पिछड़ा वर्ग को छः प्रतिशत और अत्यंत पिछड़ा वर्ग को नौ प्रतिशत, ईडब्ल्यूएस को दस प्रतिशत आरक्षण दिया गया है। 26 मार्च को Ranchi में कोल मैराथन उनतीस लाख सत्तर हजार की prize money. Central coal field limited के तत्वाधान में 26 मार्च को Ranchi में कोल मैराथन का आयोजन किया जा रहा है। प्रतियोगिता की जानकारी के लिए रविवार को सीसीएल में प्रेस वार्ता का आयोजन किया गया, जिसमें सीसीएल के डायरेक्टर हर्षनाथ मिश्रा ने जानकारी दी है कि मैराथन के प्रचार प्रसार और लोगों में मैराथन के प्रति जागरूकता को लेकर मोबाइल वैन को रवाना किया गया। प्रेस वार्ता में बताया गया है कि Jharkhand का पहला मान्यता प्राप्त मैराथन है, जिसमें एथलेटिक्स फेडरेशन ऑफ इंडिया और ओलंपिक फेडरेशन ऑफ Jharkhand के टेक्निकल टीम की भागीदारी रहेगी। मैराथन में पुरुषों और महिलाओं के लिए दौड़ की चार श्रेणी तय की गई है। इसमें पूर्ण मैराथन, हाफ मैराथन 10 किलोमीटर और 5 किलोमीटर की दौड़ शामिल है। पूर्ण मैराथन बयालीस पॉइंट एक नौ पाँच किलोमीटर का होगा, जबकि हाफ मैराथन इक्कीस पॉइंट जीरो नौ आठ किलोमीटर का होगा। कार्यक्रम के लिए प्रतिभागियों को पंजीकरण कराना होगा और पंजीकरण 24 मार्च तक चलेगा। इसके लिए शुल्क निर्धारित किए गए हैं। फुल मैराथन के लिए एक हज़ार, वहीं हाफ मैराथन के लिए सात सौ पचास रुपये निर्धारित है। नियोजन के लिए जिलों में आरक्षण रोस्टर लागू। Jharkhand में युवाओं के जिला स्तरीय पदों पर नियोजन के लिए सरकार ने सभी जिलों में आरक्षण रोस्टर लागू कर दिया है। इसके तहत सभी जिलों में आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग को दस फीसदी आरक्षण का प्रावधान किया गया है। वहीं जिलावार सभी पदों में ईडब्ल्यूएस को मिलाकर साठ प्रतिशत आरक्षण लागू हो गया है। नए आरक्षण रोस्टर के मुताबिक लातेहार, लोहरदगा, गुमला, सिमडेगा, खूंटी, dumka और पश्चिमी सिंहभूम पिछड़ा वर्ग और अति पिछड़ा वर्ग को आरक्षण नहीं दिया गया है। वहीं राज्य सरकार ने इस संबंध में सत्रह मार्च की तिथि से रविवार को अधिसूचना जारी कर दी है। बता दें कि पिछले दिनों राज्य कैबिनेट ने नई नियोजन नीति को मंजूरी दी थी, जिसमें साठ चालीस के अनुपात को आरक्षण का आधार बनाया गया था। Jharkhand में हांगकांग फ्लू और कोरोना को लेकर बढ़ी सतर्कता। Jharkhand में H three N two Hong Kong flu और कोरोना के नए मरीजों के मिलने के बाद सतर्कता बढ़ा दी गई है। स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह के अनुसार राज्य के निजी जाँच घरों को अब कोरोना मरीजों की तरह ही हांगकांग फ्लू के मरीजों की भी सूचना स्वास्थ्य विभाग व आईडीएसपी को देने की हिदायत दे दी गई है। मरीजों के उपचार को लेकर जिलों में बेड सुरक्षित रखने को कहा गया है। स्वास्थ्य कर्मियों को ट्रेनिंग भी दी गई है। बता दें कि Jharkhand में हांगकांग फ्लू के दो मरीज मिले हैं। इनमें जमशेदपुर की एक महिला और Ranchi का एक बच्चा संक्रमित मिला है। कोरोना के केस भी बढ़ने लगे हैं।
छात्रों ने कहा, साठ चालीस को स्पष्ट करें, नहीं तो होगा आंदोलन। Jharkhand में नियोजन नीति का पेंच लगातार फंसता जा रहा है। इसको लेकर राज्य के सभी जिलों में युवा विरोध प्रदर्शन करते दिख रहे हैं। सदन की कार्रवाई के दौरान युवाओं की नज़र सरकार के फैसले पर है। नियोजन नीति में साठ चालीस के अनुपात पर हुए विवाद को लेकर छात्र नेताओं ने कहा है कि सरकार यह स्पष्ट करे कि आखिर साठ और चालीस फीसदी के दायरे में कौन लोग आएंगे। छात्र नेता मनोज यादव बताते हैं कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन सदन की कार्रवाई के दौरान यह स्पष्ट करें कि चालीस प्रतिशत के अंतर्गत कौन लोग आएंगे। छात्रों को यह तो समझ में आ रहा है कि साठ प्रतिशत में राज्य के छब्बीस प्रतिशत आदिवासी, दस प्रतिशत शेड्यूल कास्ट व ईडब्ल्यूएस हैं और चौदह प्रतिशत ओबीसी के लोग हैं, लेकिन चालीस प्रतिशत जो बचता है उसमें जनरल के किन लोगों को स्थान दिया गया है, यह अभी तक स्पष्ट नहीं हो पाया है। भानु प्रताप ने सीएम को दी सलाह, अपने मंत्री विधायकों को दौड़ का कराए अभ्यास। Jharkhand के पूर्व स्वास्थ्य मंत्री सह भाजपा विधायक भानु प्रताप शाही ने राज्य में एक बार फिर कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामले और एच थ्री एन टू के केस मिलने को अलार्मिंग स्थिति करार दिया है। भानु प्रताप शाही ने कहा है कि सोमवार को जब विधानसभा में बजट सत्र के दौरान स्वास्थ्य बजट को लेकर परिचर्चा होगी, तब सरकार से तैयारियों की जानकारी मांगी जाएगी। उन्होंने कहा है कि नियोजन नीति में सरकार फेल रही है, इसलिए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को इस्तीफा दे देना चाहिए। उन्होंने कहा है कि 20 मार्च को मैं सदन में कोरोना और H three N two influenza virus के नए वेरिएंट की जांच के लिए राज्य में क्या व्यवस्था सरकार ने की है, इस मामले को लेकर प्रश्न करूंगा। वहीं पूर्व स्वास्थ्य मंत्री ने कहा है कि जहां तक उनकी जानकारी है, राज्य में इन्फ्लुएंजा वायरस के नए वेरिएंट की जांच की कोई व्यवस्था नहीं है। 2024 तक नहीं होगा Jharkhand बीजेपी में कोई संगठनिक बदलाव। भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश प्रभारी और राज्यसभा में भाजपा के मुख्य सचेतक लक्ष्मीकांत वाजपेयी ने साफ कर दिया है कि Jharkhand भाजपा में 2024 चुनाव से पहले कोई संगठनिक फेरबदल नहीं होगा। रविवार को लक्ष्मीकांत वाजपेयी ने Ranchi में एक सवाल के जवाब में साफ किया है कि Jharkhand भाजपा में बदलाव की चर्चा सिर्फ मीडिया में है। Jharkhand भाजपा में मंडल से लेकर ऊपर तक संगठन में बदलाव की कोई चर्चा नहीं है। जुलूस निकालने को लेकर की गई एफआईआर वापस लेने और डीजे पर लगे प्रतिबंध हटाने की मांग। प्रशासनिक निर्णय के खिलाफ भूख हड़ताल पर बैठे युवकों की रविवार दोपहर स्थिति बिगड़ गई। सूचना पर पहुंचे विधायक सहित अन्य ने इस दौरान युवकों से अस्पताल में इलाज कराने का आग्रह किया, लेकिन बात नहीं बनी। बता दें, अनशन पर बैठे युवक धारा 144 के तहत जुलूस निकालने को लेकर की गई प्राथमिकी वापस लेने और डीजे पर पूर्ण प्रतिबंध को हटाने की मांग कर रहे हैं। अपनी मांगों को लेकर चार युवा अनिश्चितकालीन भूख हड़ताल पर बैठे हुए हैं। सबसे ज़्यादा खराब स्थिति अजय कुमार सिंह की स्थिति थी। स्वास्थ्य परीक्षण में स्वास्थ्य की स्थिति अच्छी नहीं होने पर चिकित्सक द्वारा अस्पताल में भर्ती कर इलाज कराने का निर्देश दिया गया, लेकिन चिकित्सा कर्मियों का यह निर्देश युवकों को नहीं माना।
छत्तीसगढ़ से चलकर पलामू टाइगर में पहुँचा बाघ। ग्रामीणों द्वारा सूचना मिलने के बाद पलामू टाइगर रिजर्व के अधिकारी कर्मचारी इलाके में पहुँचे और बाघ की ट्रैकिंग शुरू कर दी है। इसका फोटो ट्रैकिंग कैमरे में कैद होने के साथ ही अधिकारियों ने भी अपने कैमरों से खींचे। मंडल डैम से कुछ दूर आगे जंगल में बाघ मौजूद है। उसने शनिवार को एक बैल को मारा था। शिकार वाले स्थान पर ही बैठकर रविवार को अपना शिकार खाते हुए देखा गया। बता दें, कुटकू रेंज में बाघ होने की सूचना मिलने के बाद ट्रैकरों के साथ पीटीआर उत्तरी रेंज के उप निदेशक प्रजेश कांत जेना जंगल में पहुँचे। उन्होंने अपने कैमरे में शुक्रवार की शाम बाघ को कैद किया। इसके बाद पीटीआर के निदेशक कुमार आशुतोष को सूचना दी गई। लातेहार से 10 लाख का इनामी जोनल कमांडर इंसास के साथ गिरफ्तार। रविवार को लातेहार पुलिस को नक्सलियों के खिलाफ चलाए जा रहे ऑपरेशन में बड़ी सफलता मिली है। पुलिस ने भाकपा माओवादी के 10 लाख के इनामी जोनल कमांडर बैजनाथ सिंह उर्फ संजीव जी को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। पलामू आईजी राजकुमार लकड़ा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बताया है कि पुलिस अधीक्षक अंजनी अंजन को गुप्त सूचना मिली थी कि भाकपा माओवादी का एक हथियारबंद दस्ता central committee member Saurabh Yadav, regional committee member Sujit के नेतृत्व में मनिका और हेरहंज थाना क्षेत्र के सीमावर्ती इलाकों में किसी नक्सली घटना को अंजाम देने की फिराक में है। पुलिस को यह भी सूचना मिली थी कि नक्सली ठेकेदारों और ईंट भट्टा मालिकों से लेवी और रंगदारी वसूलने की नीयत से क्षेत्र में घूम रहे हैं। जनता को सिर्फ अस्पताल भवन नहीं, डॉक्टर, नर्स और दवा चाहिए। आजसू सुप्रीमो सुदेश महतो जामताड़ा के नारायणपुर में आजसू द्वारा आयोजित आदिवासी महासम्मेलन में हेमंत सोरेन सरकार पर जमकर निशाना साधा। आजसू सुप्रीमो ने हेमंत सरकार पर निशाना साधते हुए कहा है कि गरीब के घर किसी तरह से दो बार चावल बन पाता है, दाल और सब्जी का उन्हें पता नहीं। अस्पताल के नाम पर बड़े बड़े भवन दिखाए जा रहे हैं, सरकार डॉक्टर नहीं दिखा पा रही है। हेमंत बाबू, जनता को भवन नहीं, डॉक्टर, नर्स और दवा चाहिए। उन्होंने आगे कहा है कि डाक बांग्ला मैदान में आयोजित समारोह के दौरान हजारों की भीड़ को संबोधित करते हुए सुदेश महतो ने कहा कि प्रदेश में शिक्षा की हालत बेहद ही खराब हो चुकी है। विद्यालय है लेकिन शिक्षक ही नहीं है। आदिवासी समाज के बच्चे सरकारी विद्यालयों में पढ़ते हैं लेकिन कहीं नियमित पढ़ाई तक नहीं हो पा रही है। कुआँ, तालाब, नाले में डूबने से मौत पर मिलेगी अनुग्रह राशि। अब कुआँ, तालाब या नाला आदि में भी डूबने से मृत्यु होने पर आश्रित को अनुग्रह राशि मिलेगी। राज्य सरकार ने नाव दुर्घटना, नदी डोभा और वज्रपात में डूबने की घटना की जगह पानी में डूबने को विशेष स्थानीय आपदा में शामिल किया है। इससे अब कुआँ, तालाब या नाला आदि में भी डूबने से मृत्यु होने पर इसका लाभ मिल सकेगा। कैबिनेट की स्वीकृति के बाद राज्य सरकार ने इस संबंध में नियम में संशोधन करते हुए संकल्प जारी कर दिया है। बता दें, राज्य सरकार द्वारा राज्य की विशिष्ट स्थानीय आपदाओं में पानी में डूबने की घटना को राज्य की विशिष्ट स्थानीय आपदा घोषित करने से केंद्रीय गृह मंत्रालय के आपदा प्रबंधन प्रभाग द्वारा 10 अक्टूबर 2022 द्वारा जारी मापदंडों की संशोधन सूची के अनुसार सहायता राशि प्रदान की जाएगी।
Jharkhand में जल्द शुरू होगी मोबाइल डेंटल सेवा। राज्य के सुदूर क्षेत्रों में रहने वाले लोगों को दंत चिकित्सा की सुविधा मिल सके, इसके लिए राज्य सरकार मोबाइल डेंटल वैन की सेवा शुरू करेगी। पहली बार यह व्यवस्था प्रमंडल स्तर पर की जाएगी। प्रत्येक प्रमंडल के लिए राज्य सरकार एक एक मोबाइल डेंटल वैन खरीदेगी, जिसका संचालन पीपीपी मोड पर किया जाएगा। प्रत्येक प्रमंडल के लिए एक एक अर्थात कुल पाँच मोबाइल डेंटल वैन के क्रय तथा इसके संचालन पर चार पॉइंट चार पाँच करोड़ रुपए खर्च होंगे। राज्य सरकार ने इस संबंध में आदेश जारी कर दिया है। देवघर रनथॉन में दौड़े दस हजार से अधिक लोग। सांसद खेल महोत्सव के तहत जी ट्वेंटी के थीम पर रोटरी क्लब व इनर व्हील क्लब द्वारा उड़ान थ्री देवघर रनथॉन का आयोजन किया गया। इसके तहत रविवार को शहर की सड़कों पर दस हजार से अधिक धावक अपने लक्ष्य की दिशा में दौड़ते देखे गए। सुबह छः बजकर पैंतालीस मिनट पर रामकृष्ण मिशन विद्यापीठ से शुरू हुई इस दौड़ का उद्घाटन गोड्डा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे व अनुक्रांत दुबे ने किया है। इस दौड़ में शामिल पुरुषों को हरी झंडी दिखाकर व महिलाओं को मशाल दिखाकर रवाना किया गया। सांसद संस्कृति महोत्सव में कलाकार ले सकते हैं भाग। Ranchi में पाँच, छः और सात मई को सांसद संस्कृति महोत्सव का आयोजन किया जाएगा। इसे लेकर रविवार को फॉर्म लॉन्च किया गया। कला और संस्कृति से जुड़े इस महोत्सव के फॉर्म की लॉन्चिंग पद्मश्री मुकुंद नायक और पद्मश्री मधु मंसूरी के साथ सुप्रसिद्ध गायिका मृणालिनी अखौरी ने की है। इस मौके पर सांसद संजय सेठ मौजूद थे। बता दें 20 मार्च से 15 अप्रैल तक रजिस्ट्रेशन किया जा सकेगा। फॉर्म की लॉन्चिंग के बाद अतिथियों ने इस सांस्कृतिक महोत्सव के आयोजन की सराहना की और कहा है कि यह महोत्सव Ranchi लोकसभा क्षेत्र के नवोदित लोक कलाकारों की प्रतिभा को निखारने में बहुत ही सशक्त भूमिका निभाएगा। इस दिशा में सांसद का प्रयास सराहनीय है। हॉकी चैंपियनशिप में Jharkhand की महिला टीम ने बिहार को ग्यारह जीरो से हराया। खूंटी में आयोजित पहली हॉकी इंडिया जूनियर महिला एवं पुरुष ईस्ट जोन हॉकी चैंपियनशिप 2023 का हॉकी इंडिया के महासचिव भोलानाथ सिंह, खूंटी जिला के उपायुक्त, पुलिस अधीक्षक, उप विकास आयुक्त एवं अन्य अतिथियों ने खिलाड़ियों से परिचय प्राप्त कर गुब्बारा उड़ाकर प्रतियोगिता का विधिवत उद्घाटन किया। इस दौरान सभी अतिथियों ने खूंटी में आयोजित जूनियर महिला एवं पुरुष हॉकी राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2023 के शुभारंभ के दौरान खिलाड़ियों से मिलकर उनका उत्साहवर्धन किया। डीसी खूंटी ने कहा है कि खेल गतिविधियों को बढ़ावा देने के साथ साथ हॉकी प्रतियोगिता के आयोजन से प्रतिभावान युवा खिलाड़ियों को प्रोत्साहन करने का उद्देश्य सफलता हो रहा है।
2024 चुनाव पर सीएम बोले, हम इतने कमजोर नहीं कि एनडीए का सपना पूरा हो। 2024 के चुनाव की बात आएगी तो Jharkhand में हम इतने कमजोर नहीं हैं कि यहां एनडीए का सपना पूरा हो सके। पूरी मुस्तैदी से हम चुनाव लड़ेंगे। Hemant सरकार भी पाँच वर्षों का कार्यकाल पूरा करेगी। वहीं उन्होंने कहा है कि देश में एकजुटता के लिए गठबंधन को लंबी छलांग लगानी है तो दो कदम पीछे हटना ही होगा। देश में विपक्ष को एकजुट होनी ही चाहिए। उक्त बातें मुख्यमंत्री Hemant सोरेन एक निजी चैनल के कार्यक्रम में कही। बता दें, एक सवाल के जवाब में सीएम Hemant सोरेन ने कहा है कि संघीय ढांचा एक कहावत भर रह गई है। जीएसटी लगाकर राज्य सरकारों के हाथ पैर बांध दिए गए हैं। धन्यवाद।